8 अक्टूबर को करवाचोत का त्योहार मनाया जाएगा पूरे देश में धूम धाम से ये त्योहार मनाया जाता है ऐसे में बलिवुड से लेब्स में भी इस त्योहार को जोज दिखता है बलिवुड में भी कई जोडिया हैं जो करवाचोत को पूरे रीती रिवाजों से मनाते हैं 2007 में अभिशेक कोड एश्वर्या ने शादी की थी और उसके बाद से एश्वर्या हर साल पूरे रीती रिवाजों से मनाती हैं करवाचोत का वरत एश्वर्या राय बच्चन से खास बात चीट सुना है आपके पहले करवाचोत पर अभिशेक ने भी आपके साथ वृत रखा था? हाँ अभिका कहना है कि जब मैं उसके लिए भूखी रह सकती हूं तो वो मेरे लिए भूखा क्यों नहीं रह सकता? लिहाजा अभी ने पहला करवा चौत का वरत रखा था लेकिन बाद में मैंने ही उनको मना किया वरत रखने के लिए क्योंकि वो परेशान हो ये मुझे पसंद नहीं एश्वर्या क्या आप इस साल भी पूरे रीती रिवाजों के साथ करवा चौत मनाएंगे बेशक मैं हर साल पूरे रीती रिवाजों से करवा चौत का वरत मनाती हूं और इस साल भी मनाऊंगी क्योंकि ये वरत पती की लंबी आयू के लिए रखा जाता है और मैं अपने पती से बेहद प्यार करती हूं इसलिए मरते दम तक करवा चौत का व्रतरीती रिवाजों से मनाऊंगी कहते हैं कि पती-पत्नी का रिष्टा साथ जन्म का होता है तो क्या आप हर जन्म में आप अभिशेक को अपने पती के रूप में चाहेंगी? हाँ अगर सच में साथ जन्म वाला कौन सेप्ट होता है तो मैं हर जन्म में सिर्फ अभिशेक को ही अपनी पती के रूप में चाहेंगी जितना प्यार अभिशेक ने मुझे दिया है उतना प्यार तो मैंने खुद को नहीं किया कभी करवाचौत पर आप सबसे स्पेशल क्या करना पंसद करती है? मुझे करवाचौत पर सजधस करचान को देख कर पूजा करना बहुत पंसद है इसके लिए पूरा दिन तो क्या पूरा हफ़ता व्रत रख सकती हूँ? आपका सबसे यादगार करवाचौत कौन सा है? करवाचौत का व्रत रखा था तो अभिने लंदन अकर मेरा व्रत तोड़वाया था और मेरे लिए बहुत अच्छे गिफ्ट भी लाए थे ये सब देखकर मैं बहुत खुश हो गई थी मेरे लिए ये सरब प्राइज था क्या आप अपनी सास के मुताबिक ही करवाचौत के व्रत की पूजा करती है? हाँ मेरी सासू मां हर साल मुझे सरगी देती है यहां तक कि जब मैं लंदन में थी तब भी मेरे लिए मां सरगी लेकर आई थी अगर किसी करवाचौत पर मैं शूट पर नहीं होती तो मैं और सासू मां साथ ही में व्रत का पूजन करते हैं आप एक मौरडन एक ट्रेस हैं तो ऐसे में आप रीती रिवाजों को पॉलो करना कितना जरूरी समझती है? मुझे लगता है कि रीती रिवाजों को पॉलो करने से सुकून मिलता है साथ ही साथ मन भी प्रसन रहता है सबसे ज्यादा खुशी मिलती है जब आप किसी अपने के लिए प्यार से व्रत रखते हैं करवाचौत पर सबसे यादगार गिफ्ट मुझे पहली करवाचौत पर अभी ने एक बहुती स्पेशल गिफ्ट दिया था जो मैं किसी से शेयर नहीं कर सकती हूँ बाकी हर साल करवाचौत पर अभिशेक मुझे कुछ ना कुछ सरब प्राइज देते हैं जो मेरे लिए स्पेशल होता है आपके पास प्यार और पैसा दोनों ही है ज्यादा महत्वपून किसे मानती है प्यार मेरे लिए ज्यादा जरूरी है क्योंकि आप पैसे से प्यार नहीं खरीद सकते हैं मेरा मानना है कि जिसके पास प्यार होता है वो खुश नसीब होता है